हेलो फ्रेंड से अब देखके इंस्टाग्राम के पुराना एकाउंट को लोगिन करना चाहते हैं तो आज कि इस वीडियो में पूरूफ के साथ आपको प्रोसेस बताने वाले हैं क्योंकि हर एक इंसर के पास दो इंस्टाग्राम एकाउंट रहता ही रहता है और example के लिए यहांपे एंस्टाउट धंप्ल के लिए यहां प्लाने है that मे इंस्टाउट से अपने अपने अर्षा अपने के इस युजर नम है प्राइनो के पे खूरिक करते ही नीचे कुछ elder लिंक का जो अप्छन है इसमे a और क्लिक करने के बाद अब अपने इंस्टाग्राम के सर्च बार में आना है और यहां पर सर्च बाला आइकन पर क्लिक करना है और यहां पर उस URL को पेस्ट कर देने के बाद आपका जितना यूजर नेम रहेगा उसको छोड़ देना और बाकी जितना यहां पर लेटर है इसक करने के बाद आपको एंस्टाग्राम से बैक आजाना decreasing करना है शॉअर् treatments करने कब सभी ऐसन के अफान से बैक आने के बाद इंस्टाग्राम को ही ओपेन करना बिन करने कबाद जो भी आप एकाउंट लोगिन किये हुए हैं उसके प्रफाइल पे नीचे आपको टैप करके रखना और जैसे आप टैप करके रखेंगे नीचे कुछ इस तरह से आपको आपसन मिलेगा सिंपल सा एड इंस्टाग्राम एकाउंट का जो आपसन है इस प क्लिक करने के बाद इस तरह से आपको आपसन आ जागा फैंड यूर एकाउंट और यहां पर नीचे आपसन मिलेगा यूजर नेम फोन नमबर तो अगर आपके पुराना एकाउंट का यूजर नेम याद नहीं है तो आप फोन नमबर या इमेल भी टाइप कर सकते हैं तो य याद करना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है तो एक गंपल के लिए हम इमेल वाला अप्सन पर क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद मेरा इस इमेल पे एक लिंक गया होगा जैसे यहाँ पर देखने को मिलेगा और पहला लेटर यहाँ पर देखने को मिलेगा तो यहाँ पे हम अपने फोन में Gmail application को open करते हैं और यहाँ पे हम प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम उसी Gmail account में आ जाते हैं जो हम Instagram में दिये हुए हैं और यहाँ पे आने एक बाद देख सकते हैं कि ऊपर email भी आया हुआ है Instagram के तरफ से simple सा हम इस पे क्लिक करेंगे प्रोसेस लेने के बाद यह account है जो login हो गया जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि यह account असानी से login हो गया और कितना पुराना मेरा यह account था तूमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसी तरह से informative वीडियो के लिए हमारे चैनल PRPT को subscribe करें मिलते हैं नेक्स्ट आप करें मिलते हैं टूमीद हर उलते हैं कि यह से अप